अखिरकार हम पहुंच के हम माना गाव ने यह वाला मुमेंट देखा जो कि इतना प्यारा लगा रहा है यह देखो यहां से सरसती माता इतने बड़े भीन थे क्या इस तरीके का है अब का मेरे पांड़ा है द्रौपती मंदिर उपर से यह स्वर्गा रूहनी वाली लाइक ला रास्ता तैय करना लगता है कि स्वर्टो कुछ और ही वन्जूव था इस व्लाग में हम गए थे बद जिनात दर्शन करने अन आज हम जाने वाले हैं माना गाव बट इससे बहले खा लेंगे कुछ हमने सुवह से कुछ नहीं खाया था तो आखरकार एक प्लेस मिला जा हम खा सके बट वहां सच भूलू टेस्ट उतना अच्छा नहीं था बट इस लाइक ओके क्योंकि लास्त रैम पे कुछ भी मिल जाए क्योंकि वहां यात्रा सीजन में जगा ही नहीं बची थी अब हम निकल गए माना गाउं की तरफ बट उससे पहले मैं दिखाऊंगी आपको सेशना क्यास हो एंड ये आप थोड़ा और ज्यादा ग्रोव हो रहा है एक बोलता है ना विकास वाला एक योशना आया है या बट वो जल्दी हो जाएगा उसके बाद मैंने खाया राजमा चावल जो की वहां बंट रहे थे तो बहांने वोला भाई साब भूक लग गई है बहुत जादा अखिरकार हम पहुंच के हम माना गाओ जो की बदर नाथ सा इतिंक दो या तीन किलोमेटर दूर है बट बहुत सुन्दर जगा नहीं भी आरिया खाना प्रागे इत्रकारी किने सुन्दर कर रहे हैं अगर पर कैमरा होता ना लिटरली बहुत जादा ड्रीमी फोटो आती है बट कोई नहीं तो अब हम जा रहे हैं भीमपुल की तरफ जो की पैदल यात्रा होता है और मैंने यह वाला मूमेंट देखा चुकि को इतना प्यारा लगा ना डॉगी के साथ अनकी बात कर रही थी हैं अब हम आगे के लिए निकल गए हैं भीमपुल वहां से आधा एक किलोमीटर दूर होगा वहां थोड़ा पैदल है बट आपको टाइम का पता नहीं चलेगा पहले तो दूसरी थी आखरी दुकान एक और बन गए ना अब तो उपर भी बन गए होगे तो बहुत सारा आखरी दुकान बन गए होगे तो हम अभी पहुँच गया है बीमपुल पर अभी नीचे पर है फुल और यहां पर सरस्कति नदी यहां से निकलती है वाइदेवे जलते हैं देख यहां तो मंदिर बन गया अज चुटा काफी बदलाव आ गया था इस बाच यहां पीमपुल गए आफ्टर लॉकडाउन यह है यहां पर यह देखो यहां से शरस्कति माता श्कति नदी न करती है यहां ना मंदिर बन गया है सरसती माता का बाइद वे यह उद्गम इसतल भी है सरसती नदी का जो कि आपको आगे चल के देखने को मिलेगा यहां पर मूर्ती भी है बहुत सुन्दर सी और उनका मंदिर भी है यहां पर भीम का पैर भी है कहां पर भीम का बड़ा सा पैर दिखता है अभी दिख नहीं रहा था क्योंकि लोग ज़्यादा थे उसके अलावा पत्थर वगएरा वहां थे तो उसे दिख नहीं पाया बट अब हम जा रहे थे मंदिर के अंदर दर्शन करने बट वहां अलाव नहीं था क्योंकि अभी बन ही रहा था अब हम जाने वाले हैं भीम का पैर देखने यह है यह पैर यह आई होप दिख रहा होगा तो उपर से इतले के निच्चे तक तनी वैसे यह भीम का पैर है इसी दे इसका नाम भीम पुल है अब हां तक इतने बड़े भीम थे क्या तो पैर कुछ इस तरीके का है अगर आप पास से देखोगे ना आपको पता चलेगा एंड बेको इतना चाता आश्चरय हो गया था क्योंकि इतने बड़े पैर यहीं से पांड़ों ने स्वर्ग के लिए अपनी यात्रा तै की थी अब होनी के प्रक्टाथी तो बस ज़ारस आगे ना पांड़ो की जाना रश्टा मद्रापति यहां जो आए इसा नहीं हो फ्लमन पुराने पार पुराने लोगों क्या पता होगा वे ना घंटा करहां का सौरी मंदिर है यहां उपर इधर नहीं इधर उपर है और यहां जो उपर साइड द्रापती मंदीर जो कि उनकी तपो इस्थली एंड जैसे यहां से स्वर्गा रोहनी स्थार्ट हुई थी न उसके बाद बहुत सारे ऐसी जगह है जो कि पार्ण डाउं से बहुत जादा रिलेट करने वाली जैसे यहां द्रापती मंदीर है आगे एक नकुल देव की जहां डाथ हुई थी वसुधारा है पार्क कहां पर जो लॉंग वाला पार्णी है के पार्ण किपना आज है है उसाम वाला जहां सगी करें अच्छा बट सुन्दर था यहां इतनी थी as you can see हर जगह ऐसी है फोटोजैनिक एन आप सुकून से बैठ सकते हो ऐसी आपने स्टोरी सुनी हो की जो की डियल है तो अब हम जा रहे हैं आगे की तरफ एंड यह हमारा लास्ट प्वेंट था इस व्लॉग का क्योंकि हमको रियल बोलो तो सच में ऐसा था कि नहीं हम यहीं तक जाएंगे बाइदेवे जो सड़क दिख रहे है ना यह आई तिंक त तो यहां से इंडिया की सीमा खतम हो जाती है तो में किया वोडी थी कि हां हमने सोचा था यहीं तक जाएंगे उपर पर आपको दिख रहे हैं रहें रहें बसेरा जस्ट वहीं पर एंड वहां से हम वापिस आ जाएंगे बढ़ गैसवर्ट लगता है किस वाथो कुछ और ही प्लैनिंग नहीं की थी पानी तक लेकि नहीं गे थे बट वह आपको आगे आने वाले व्लॉग में देखने को मिलें दिखाना तो क्यामरे के पिछे वड़ी है तुमा जाकर बतारी तो मैंना दो क्या वोड़ी है तीन परसेंट बैटरी बची है मेरी तीन हो गई तो कभी भी ये व्लॉग एंड हो सकता है बट उससे बहले में भी थोड़ा और ना जा रहे है यहां के दिख जाएंगे और वीडियो में बने रहे हां दो किसे ये लाइब देखेंगी वहले आप लोग ना देख पाऊ हां लाइब जाता भी ने देखोंगी ह तो अब मिलते हैं पार्ट 3 वलसुधारा व्लॉग में तब तक के लिए बाई